एक द्विघात समीकरण का गुणनखंड द्वारा समाधान। X बराबर अल्फ़ा का मूल्य द्विघात समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर शून्य का मूल होगा। A शून्य के बराबर नहीं, यदि और अगर यदि x बराबर अल्फ़ा द्विघात समीकरण को संतुष्ट करता है, जो कि यदि a गुणे अल्फ़ा वर्ग जमा b गुणे अल्फ़ा जमा c बराबर शून्य। उदाहरण के लिए x बराबर तीन, द्विघात समीकरण दो एक्स वर्ग घटा पाँच, x घटा तीन बराबर शून्य का मूल है। जैसा कि दिए गए समीकरण के बाएँ पक्ष में x बराबर तीन के प्रतिस्थापन पर हम पाते हैं दो गुणे तीन वर्ग घटा पाँच गुणे तीन घटा तीन बराबर शून्य, दो गुणे नौ घटा पंद्रह घटा तीन बराबर शून्य, अठारह घटा अठारह बराबर शून्य। बायां पक्ष बराबर दाहिना पक्ष। द्विघात समीकरण के शून्य और मूल बराबर हैं। उदाहरण, गुणनखंड द्वारा द्विघात समीकरण 6x घात दो जमा ग्यारह एक्स जमा तीन बराबर शून्य के मूल का पता लगाएँ। समाधान दिया गया है 6x वर्ग जमा ग्यारह एक्स जमा तीन बराबर शून्य। सबसे पहले मध्य पद 11x को 9x जमा 2x में तोड़ दें, क्योंकि 9x गुणा 2x बराबर 6x घात दो गुणा तीन। 6x वर्ग जमा 9x जमा 2x जमा तीन बराबर शून्य। तीन एक्स गुणा कोष्ठक दो एक्स जमा तीन कोष्ठक जमा एक गुणा कोष्ठक दो एक्स जमा तीन कोष्ठक बराबर शून्य। कोष्ठक दो एक्स जमा तीन कोष्ठक गुणा कोष्ठक तीन एक्स जमा एक कोष्ठक बराबर शून्य। इससे अर्थ निकलता है कि कोष्ठक दो एक्स जमा तीन कोष्ठक बराबर शून्य, कोष्ठक तीन एक्स जमा एक कोष्ठक बराबर शून्य। इसका अर्थ है x बराबर घटा तीन बटा दो घटा एक बटा तीन। तो x बराबर घटा तीन बटा दो और घटा एक बटा तीन द्विघात समीकरण के मूल हैं।